में एक बात कहना चाहूँगा साथी आरेविया में आप फि SCOTT प्रेमिया में कहीं भी हैं मैं बोटा हूँ हूँ है आप इसी में आएंगे क मैं बात करने वारा हूँ लेकिन मैं साथी नियॉक्त थिक्यों होती ही जातर साथी और कर लग है अच्छाई साओधी अरेबिया में अगर कोई बंदा चाखता है कि मैं वीजा लेकर साओधी अगा जाऊं और वहाँ पर मैं अच्छे पैसे कमाऊं अपनी फैमिली को पीछे स्पोर्ट कर सकूँ या मैंने जो भी मामलात हैं पीछे बैठे हुए मेरी फैमिली के या मेरे उनको किलियर करूँ तो भाई आप किसी ना किसी चीज़ में माहर होने चाहिए मुल्म, कारिगर, किसी ना किसी चीज़ में कारिगर भी वो होने चाहिए कि बाई चीज़ को हाथ लगाए और चीज़ के पता चले कि मुझे किसी कारियर ने हाथ लगाए फिर मांग देखें आप साओधिया में आप अपनी साओधिया में हर उस बंदे की मांग है जो बाई किसी ने किसी चीज़ में माहर है और वाके उसकी इज़र की जाती है और वाके वो पैसा कमाता है बागी वीडियो मैं आपको तफसील बताओं आज एक भाई ने मुझे रापता की यह यकीन माने मैं के लादा वीडियो बना कर उसके मसले के उपर शेयर करूंगा क्योंके वो मसला थोड़ा लंबा लंबे समराद यह कर तीन चार मिट उसके उपर हमें बात करनी पड़ेगी तब ही किसी भाई की समझ में बाता आएगी वरना लाखों रुपए डूप गया यकीन मानिए ऐसे ऐसे मसले मिसाल बनते हैं बाराल साथिया का वीज़ा आप ले रहे हैं भाई तो मैं चलो स्टार्टिंग में यह भी आपको बोल दूँ कोई ऐसा बंदा डूड़ें कि जो आपके काबले इतमाद हो यानि कि आपके महले का गाउं का इलाके का आपके शहर का उससे वीज़ा पर चेस करें यहां साथिया में अगर आपका कोई दोस्त भाई अहबाब कोई बैठा हुआ रिष्टेदार वगारा तो उससे बोलने वहां से लेकर वो आपको दे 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 तो वो थोड़ा महंगा भी मिल जाए तो ले लेज़ेगा उसमें ग्रंटी तो होगी ना मिसाल कि आपके आपके गाउं का शहर का बाई आपको बाद में जाकर उसको पकड़ने वाले तो हैं अगर कोई किसी किसम का मसला बन जाए तो बागी सौदिया का वीज़ा लेने से पहले अपना स्टेटिस जरूर चक करवाएं कि आप सौदिया में क्या जा भी सकते हैं ये भी कंफर्म है भाई क् कि एरपोर्ट से फिर वापस लाख रुपए भी गया है और फिर जो बिस्ती वाला प्रोग्राम है वो अलग से यकीन मानिये ऐसे केस भी बेशमार सामने आ रहे हैं तो अभी तो खुद सौदी जवाजाद उस चीज़ को हैंडल कर रही है और बकाईदा सोशल मीडिया के व वो चीज़ पूरी दिखा कर बताती भी हमें इसके मतलग मैंने दो दिन पहले यह वीडियो लगाई है जिन भाईयों को हाईल एरपोर्ट से वापस किया गया है पकस्तनी तो वीज़ों के मतलग यह है जिके मिसाल के तो अप आप साइखा सामर मंजली वगारा का वीज़ा चाहते हैं आपको पता है सस्ता वीज़ा होता है थोड़ा जो सौधिया भाई है वो जानते हैं और अगर आप कफील के एंटर में काम करेंगे फिर तो आपको मजीज सस्ता मिल जगा और फ्री वाला सिस्टम नहीं है को फ्री शायद को कफील यह कफीलन देते लेकिन आगर जिस मंदें देना वो फ्री वाला सिस्टम तो हैं यह नहीं हाँ थोड़ा सस्ता मजीज Depard कर लेता है वो परतیसी भाई जो बाई मैं ऐसे दोस्तों कुछ जान के दस सब्साइ возь 지금 20 за हारी के साफ्रा हैं भाहर काम रही हैं सायखा सामल मंगजली के उनके महने हैं लगे हुए हैं भाई बस नहीं हाथा आ जाएं अगर हाथा जाएं इन बदून कफील के जुमरे में रखके डीपर कर देते हैं वो यह भी क्लियर कर दूँ आपको मैं हाँ कुछ छोड़ दे तो फिर खुदा तरसी कर जाएगा आपके और वरना मामला छोड़ा तो छोड़ने वाला नहीं होता है तो बाराल जी अगर साइका सामल बंजली गरा वाल वीज़ लेना चाकते हैं इस वक्ते पांच, छे, साथ, हजार रियाल के अराउन में आपको मिलेगा और अगर आप कफील के अंडर काम यहन कफील को घर का वाके ही मलाजम चाहिए तो फिर आपको हो सकता है वो दो तीन हजार, चार हजार के अराउन में वीज़ा मिल कैनरी भी उसी हिसाब से देते हैं 12-1400 और वो भी किसी मन्त दे दी अगर किफील अच्छा हो भाई लोग सालों के साथ चलते हैं और बहुत से अच्छे मैंने किफील देखें ताइफ मैंने पाकिस्तानी देखा आपको शौर सा बता दू कि वो एक साथी लड़की थी उसको ल परकी छोटी थी जब से मैं इनके साथ हूँ अभी बड़ी होगी है अमेरिका से पड़की आई यह जॉब लगी है तो माशालला याद बात करने के सिर्मक्साई यह था कि उनको कफील अच्छा मिल गया उनको वो आदमी अच्छा मिल गया लंबार सा चले साथ में तो बरहा आमल के वीज़े के मतलब बात करें तो आमल के महने वाला वीज़े इस वक्त आठ हजार रियाल से शुरू होता है और उसमें भाई यह भी फटड़ा है पिर के आपका इकामा दस हजार रियाल में लगएगा कफील की मंतरी आप उपर जितनी देंगे कफील को आपके कफील क है इन से वो कैसी मागत उता हूँ फर्दिम ससे का चक्र यह जी कि फर्दिम ससे में आपका मेहना तो बढ़ा होगा यानि कि साइखास आमल मंजली वगर वगला महना नहीं होगा महना तो आपका बढ़ा होगा लेकिन वीजा आपको एक तो सस्टे में मिलेगा साथ-ाठञजार रेल के आराउन वीजा मिल जएगा चलो मालिया जो आमल का महना बढ़ा वीजा होता है उसी के मतरादव आपको मिल जएगा ये साइखास से में गला मेहंगा बिलता है लेकिन इकामा जो है ना वो सस्ते में बनता है इनका फर्दिम सस्ते का यानि के कफील को आपने 5000-6000 इसी अराउंड में देने हैं जो चल रहा है अभी का मन्त सलाना ठीक है उसने आपका इकामा लगा कर आपको दे देना है आपने पूरा साल भाई फिर फरी हैं पूरा साल जिदर मर्जी काम करें ये मामलात होते हैं वीजों के मतलग मैंने आपको बता दी है वागी आपको इसके मतलग कोई और फिर्म प्रिमेशन चाहिए और सम्नमर आपको स्टार्टिंग में दिखा चूंगा आप मुझसे रफ्ता कर सकते हैं अब ये आपको पिक्चर दिखा रहा हूँ इस पिक्चर मैं थोड़ा इस तरह हो जाता हूँ पिक्चर के मतलग बात कर लेती हैं जी यी के सउधीयर वीजे की वीजे ही है है वीजा विजा कैसे करना विजा लेना आपने कैसे हैओ वीडियू को बparagus भर आ नशिदीग में थे तो बरहल साथिया कोई केमिकल एंजिनियर को कोई 3500 चार हजार रियल सेलरी देता है तो फिर इकामा और टिकट वगरा उसकी खुद की होती है और यह जो यह जो मैं आपको बता रहा हूं ना 3500 चार हजार रियल सेलरी इसमें भाई वो बंदे एड़्जस्ट होते हैं जो कुछ मक्सूस या कुछ मक्सूस कमपनी को ऐसे बंदे चाहिए होते हैं ऐसा नहीं कि आपने केमिकल एंजिनियर किया और आप सौधिय में चले चेंगे उसी टाइम आपकी सेलरी लगजेगी कमप सीवल एंजिनियर 4500 रियल सेलरी माशाला क्या कहने सीवल एंजिनियर वाले पाकिस्तान में ना धक्के खाते फिरते हैं बचारी यह तनी तली मसली की जौब नहीं मिल रही है अच्छा जी यह भी मेरी समझ से बाहरा है ऐसा नहीं होता है कमपनी अगर को किसी को बलाए तो 15 सेलरी देगी इससे जायद नहीं देगी और बाहरा आप अजाद कहीं ढूंडेंगे तो भाई वो आपको हिकामत खाता वगरा सारा आपके खाते में डाल देगा आपको खापी करके फिर वो ही बचेगा दो हजार पची सो शैद दो हजारी बचे नीचे आजी लांडरी टेक v grain टेटन से जायार सृटन सीअ च्शंट अजी 5500 से अठारा से रहाल सैलरी है डूली टीप झाध्स ऑसनुस जोना सो आगे step जूछे वीशन सीर्ण में कानीकल टेक्नीशन एड़ाईलर टेक्नीशन इससा दिकरफिन की 1500-800 लीक्षिए जाया साब कीजिए इलेक्ट्रिकल Foto आपुरेटर टेक्शन जेनेरटर टेक्निशन ठीक है इलेक्ट्रिकल 1500-1800 तैलरी और इलेक्टरॉंट्स टेक्णिशन यह सब इनकी भाई सैलरी जो है नवह यहीं लिखिए 500-1800 रेल आप खुद भी बढ़ सकते हैं और तक सेलरी इनको दे रहे हैं बिल्डिंग फॉर मैंन को बहाई दो हजार से तेजसार रहाई सो इसी रांड वे सैलरी बता रहे हैं यह भीर्टाने का मक्सद यह तो बहाई देखें आप यह जो मैंने अब होता है इसमेहरें के बिल्कुल वीजे होते हैं इसमें को शक नहीं करते हैं लेकिन लेंगाए यह दोग्ता है अबने हैं एक वीजा किसे वीजारी करना है वीडियो को हूप प्यूल इसे वीजार में हैं जब वो काम नहीं देगी, बहुत कम होता है, वही काम आपको मिल जए, वहां पर आपको किसी और काम के ओपर लगा देगे, बोलेंगे, जी अभी वो काम नहीं है, आप ये कर लें, बाद में चलो उसके ओपर आपको एरजिस्ट करवा देगे, ये ये वो है, तो मैं कमपनी के से लीजिएगा और मेहना वगारा देख लीजिएगा और उससे कंफर्म बात कर लीजिएगा भाई मुझे सलाना कितने देने पढ़ेंगे क्या मामला आता है आप दूसरी बात किसी ना किसी चीज़ में जिसकर वीडियो का स्टार्ट में बता चुका हूं मैं माहर होने किसी चीज़ जिसक्षाइब कर दो दूसरी इृपिएगा ये स्टूसरी बता बास्ट लीज़ किसी चीज़ में गवारा है फिक जसेत बता है da यड़ँ जूसरी पिसका साला मैं मुझेगा आता हैं आपका है